रात का समय है, चारू तरफ अंधिरा ही अंधिरा है, गाउ में एक गरीब परिवार है, छोटे से मकान में एक मा चारपाई पर अपने दो बच्चों के साथ सो रही है, तभी हलका सा शोर हुआ, एक भेड़िया दस्तक देता है और सो रहे बच्चों में से एक को उठा कर ले जाता है, उस रात चांद की रोश्नी के बावजूद मकान में अंधिरा च्छा जाता है, दरसल भेड़िया उस बच्चे का शिकार कर उसकी जान ले लेता है तारीक चार अगस्त गाउं का नाम कॉलेला देर रात श्रीला देवी नाम की महिला अपने दो बच्चों के साथ सो रही थी परिवार गरीब है घर में दर्वाजा लगाने के पैसे नहीं तब ही देर रात भेडिया आया और बच्चे को उठा कर ले गया बच्चे की माँ ने लोकली टीम को उस रात का पूरा सीन बताया जो हम आपको सुनाते हैं अब भर्मा वह थी दू बजे रात में चार पाई का जहां चार पाई करी हैं तो तीन मिला रहने हैं वह दू बच्चे जोने बच्चा लईगा है और हम एक छोट वाला वह रहा है परा स्वावत हैं अब हम देन रहने तो पाच्छन पाच्छे हम कहें हार दादा लईगा कोई का अई हम नाजा कि हम रे बच्चे का लईगा भी अब यह पर हम मजे मजे उब वहाहाई इसे जिनारे किनारे से पंज़ई बने रहा है जहां जहां के सुनें तहां तहां के सब तो यह आए गए है पर खौफ अब भी जायज है क्योंकि इन आदम खोर भेडियों ने सिर्फ एक नहीं बल्कि साथ जाने ली है ग्रामीनों की आखों में डर है लोग अब भी देर रात तक पहरा दे रहे हैं ताकि भेडियों के हमले से अपने परिवार का बच्चा अफ कर सके बाद ने रुपाब ऐसा देही और ये इधाल लेट है और ये के दिसामने वाला रहा है चार जन्य के गाउंगा और दूसगा रहन दर चार जन्य दिए लिए और ये खम रहे हैं पांक दबाद गाउंगा इस से पहले प्रशासन ने कैमेरे में कुल छे भीडियों को कैद कि जिसमें से हाल ही में 29 अगस्त को चौथा भीडिया पकड़ा गया बाकी दो की तलाश अब भी जारी है सर्च ऑपरेशन तीज हो चुका है पांच किलोमीटर की रेंज में भीडियों को ढूंडा जा रहा है भीडियों को पकड़ने के लिए बकरी के बच्चों का इस्तमाल क किया जा रहा है इससे भीडियों की आतंक पर लगां लगाई जा सकीगी लोकल इटीन के लिए बहराई चुसे बिन्नू बालमिकी की रिपोर्ट